हाय गाइस, ये Devang Maheshwari this side. Asian Paints एक सबसे बड़ी इंडिया की पेंट कंपनी है जो कि हमेशा से ही एक कंसिस्टेंट परफॉर्मर रही है। बाईस तेईस रुपए की ये कंपनी जो 2000 में थी, आज वो जाके तीन हजार दो सौ रुपए से भी ज्यादा की है। सवाल ये आता है कि क्या ये सही समय है Asian Paints खरीदने का? इस वीडियो में हम समझेंगे उस जवाब का आंसर। साथ में मैं आपको कंसिस्टेंट कंपाउंडिंग कंपनीज के कुछ कैरेक्टरिस्टिक भी बताऊंगा और उनको चार्ट से आप कैसे रिलेट कर सकते हैं और मल्टीबैगर कंपनीज के चार्ट होते कैसे हैं और क्या आप उनसे इन्फर कर सकते हैं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा। इस वीडियो में आपको अगेन एक नई लर्निंग मिलेगी ओवरऑल एनालिसिस से रिलेटेड। चलिए शुरू करते हैं हम Asian Paints के चार्ट को डिकोड करना। ये जो आपकी स्क्रीन पर है ये है Asian Paints का मंथली चार्ट। पहले मैं मंथली चार्ट के बारे में आपको यहाँ पे बताऊंगा क्योंकि इस चार्ट से बहुत ही इंसाइटफुल चीजें आती है। आपको ये समझ में आएगा कि कोई कंसिस्टेंट कंपाउंडिंग कंपनी होती है तो उनके चार्ट्स कैसे आपको वो सब चीजें बताते हैं। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे ये कंपनी 2000 ईयर में अराउंड 20-22 रुपीस की थी जो कि अब 3200 रुपए की है। तो आपको इस चार्ट में एक चीज दिख रही होगी कि यहाँ पे एक कंसिस्टेंसी है। कंसिस्टेंसी किस चीज की? कंसिस्टेंसी है अप ट्रेंड की। स्टॉक जब कुछ ओवरऑल क्रैश मार्केट में आया है तभी सबसे ज्यादा करेक्ट दिखा है, उसके अलावा ज्यादा कुछ करेक्शन इस स्टॉक में देखा नहीं गया। जैसे कि हम 2008 क्रैश देखे तब यहाँ पे एक अच्छा डिप आया था। ओवरऑल स्टॉक 137 का 68 रुपीस आ गया था, यानी 50 रुपीस तक का नेगेटिव हो गया था। इसके बाद हम देखें तो हमको इसमें ऐसा कुछ बहुत ज्यादा ओवरऑल डाउनसाइड नहीं दिखती है। यहाँ पे हमने ओवरऑल कोरोना क्रैश में भी देखा कंपनी ने ऐसा कुछ खास करेक्शन नहीं करा, कंपनी यहाँ पे 25-30% ही करेक्ट हुई थी। तो आपको एक चीज यहाँ पे समझ में आएगी कि ये इसके चार्ट है वो ये बता रहे हैं कि कंपनी का सेल्स कंसिस्टेंसी है, कंपनी का प्रॉफिट है वो कंसिस्टेंट बढ़ रहा है। हमने पिछले दो वीडियोस में साइकिलिकल कंपनीज के बारे में भी डिस्कशन करा था जहां पे हमने इसके कंप्लीटली रिवर्स चार्ट देखे थे जो कि सिंपली ऊपर नीचे ऊपर नीचे आपको जाते हुए दिखेंगे और ये उसका कंप्लीट अपोजिट है। अगर आप पीछे जाके दोनों चीजों की फंडामेंटल स्टोरी देखोगे तो आपको एक क्लियर डिफरेंस मिलेगा कि यार कंसिस्टेंसी से क्या पैसा बनता है और अगर कंसिस्टेंसी नहीं होती है तो क्या पैसा बनता है। तो अगली बार आप जब भी किसी फंडामेंटली स्टॉक को एनालाइज करें तो ये चीज ध्यान में रखना कि सेल्स कंसिस्टेंसी, प्रॉफिट कंसिस्टेंसी कैसी है। अगर नहीं तो वो एक लॉन्ग टर्म स्टोरी नहीं होती, उसमें आप मिड टर्म प्ले जरूर कर सकते हैं बट एक लॉन्गर टर्म नहीं। अभी हम टू द पॉइंट आते हैं Asian Paints की क्या हमें इसमें करना चाहिए। देखिए हम जाते हैं वीकली चार्ट पे। अगर हम देखें तो ये 2020 कोरोना वायरस क्रैश है। स्टॉक जो है वो एक 25-30% का करेक्शन आया और उसके बाद स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया यहाँ पे और कोरोना वायरस क्रैश को अराउंड 1900 रुपीस पे क्रॉस करा। उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पे 43%, 44% तक का रिटर्न दिया एंड स्टॉक वापस से जाके करेक्शन मोड में चला गया। अब देखिए, जब भी कुछ ऐसा रिटर्न आता है 40-50% तो एक पुल बैक जरूर आता है, जहां पे हमको पुराने जो भी प्रॉफिट हुए लोगों के यहाँ पर वो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, जिसके कारण एक पुल बैक आता है। और वही हमने यहाँ पे भी देखा, एक पुल बैक आया, स्टॉक ने वापस से फिर रिबाउंड मारा और अगला बेस सेटअप करा जो कि यहाँ पर है, और फिर से यहाँ पे एक ब्रेकआउट कंपनी ने दिया। इस ब्रेकआउट के बाद कंपनी जो है वो अराउंड 27% तक का ओवरऑल रन दे चुकी है। अब अगेन ये एक लार्ज कैप कंपनी है। हमने यहाँ पे एक एचसीएल टेक पे भी डिस्कशन करा था कि लार्ज कैप कंपनी से कैसे डील करना है। अगर आप यहाँ पे मोमेंटम का फायदा उठाना चाहते हैं तो आपको ऐसे कंसोलिडेशंस का वेट करना चाहिए। अगर सोचिए आपने ये स्टॉक फोमो में आके जब ये बिल्कुल तेजी में था, 50% बढ़ गया था, तब आपने ये अगर छब्बीस सौ, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास लिया होता तो अगले ही 4-5 हफ्तों में ये 2200 रुपीज तक पहुंच गया होता। और ऐसा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है जब हम ऐसी कोई कंसिस्टेंट कंपनी ले और वो भी 20-25% गिर जाए तो मन को तो नहीं मानता है बिल्कुल भी। इसलिए हमें यहाँ पर एक अच्छे की पॉइंट का वेट करना चाहिए, एक कंसोलिडेशन का वेट। और उसके बाद यहाँ पे हमने एक और बेस देखा जहां से कंपनी ने फिर 25-27% का रिटर्न दिया। देखिए, जब भी ऐसे लार्ज कैप कंपनीज ब्रेकआउट देती है जो कि बहुत मैच्योर होती है, जहां पे हमको इजीली पूरी लॉन्ग टर्म हिस्ट्री पता है, सेल्स फिगर पता है, किस तरीके से कंपनी ग्रो कर रही है, वो वेल प्रिडिक्टेबल होता है, तो वहां पे काफी प्रिडिक्टेबल रिजल्ट्स भी आते हैं, यानी कि शेयर प्राइस भी काफी प्रिडिक्टेबल ही बढ़ता है। इसलिए अब यहाँ पे कंपनी वापस से कंसोलिडेशन में चले गई इस 25-27% के बाद, और यहाँ पे कंपनी ने एक ब्रेकआउट देने की कोशिश करी जो कि फेल हो गया। चलिए हम डेली पे चलते और डिटेल में समझते हुआ क्या। अब देखिए यहाँ पे ओवरऑल मार्केट में भी अगर हम देखेंगे तो एक करेक्शन आ गया था। ये ऊपर की साइड जो है ये मार्केट है, ठीक है, और ये जो है ये नीचे स्टॉक है। तो आप देखिए मार्केट में करेक्शन यहाँ पे जनवरी 22 में है, उसके आसपास ही स्टॉक में भी करेक्शन आ गया और ये जो ब्रेकआउट हुआ था वो ब्रेकआउट फेल हो गया। अब अगर हम बात करें इसके की सपोर्ट लेवल्स की तो वो कुछ इस तरीके से रहेंगे। एक जो बहुत बड़ा मेजर सपोर्ट होता है वो एक मेजर सपोर्ट तो आपको अराउंड 2900 रुपीज के आसपास का है। तो सबसे अच्छा लो रिस्क एंट्री पॉइंट जो हो सकता है वो 2900 रुपीज के आसपास हो सकता है। बट अगर आप मिड टर्म के लिए या आप पोजिशनल या स्विंग के लिए देख रहे हैं तो वहां पे हो सकता है काफी टाइम कंज्यूम हो जाए। जैसे कि हमने इस टाइम पे देखा स्टॉक अगर आप इस पर्टिकुलर कैंडल में लेते हैं तो यहाँ पे काफी टाइम लग जाता है उसको रिबाउंड होने में। ऐसा क्यों होता है, क्यों फटाफट से नहीं होती ये चीज? क्योंकि मैच्योर कंपनी है, यहाँ पर टाइम लगता है चीजें होने में, बिल्कुल एकदम से नहीं होगी। इसलिए आपको यहाँ पे ब्रेकआउट का वेट करना चाहिए। अगर आप 20-25% का स्विंग जो कि आप इन लार्ज कैप कंपनीज में इजीली टारगेट कर सकते हैं, इसलिए मुझे कंपनीज बहुत अच्छी लगती है लार्ज कैप, जब ब्रेकआउट देती है आपको 20-22% इजीली मिल जाता है, सेफ मनी कंपेरेटिवली होता है क्योंकि वोलेटिलिटी वहां पे कम रहती है। तो ये एक बड़ा सपोर्ट लेवल है। अगर हम डेली चार्ट पे जाते हैं और हम यहाँ पे देखते हैं तो हमको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी दिखती है जहां पे कंपनी अभी सपोर्ट ले रही है। अब यहाँ पे आपको फिर एक नई लर्निंग मैं देता हूँ, वो ये कि जब भी ऐसे ब्रेकआउट फेलियर हो जाते हैं तो ये ट्रेंड लाइंस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये ट्रेंड लाइन आपको एक लो रिस्क एंट्री पॉइंट दे सकती है जहां पे आप स्टॉक को खरीद सकते हैं कंपेरेटिवली लो रिस्क पे। सो अगर यहाँ से इसके नीचे क्लोज आता है तो आप वहां पे एग्जिट कर सकते हैं और आपका टारगेट हमेशा ये रहेगा कि आप एक नए हाई की तरफ बढ़े और नए हाई को तोड़ने के बाद अराउंड 20-25% और तो चार हजार रुपए तक का यहाँ पे इमीडिएट टारगेट बनता है। अब एक अच्छा मोमेंटम जो आएगा वो अगेन इसी लेवल के ऊपर आएगा जो पुराना ब्रेकआउट एरिया था, क्योंकि ये अभी लाइन ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस की तरह रोल प्ले करेगा two three thousand four hundred sixty three rupees के आसपास का, और ये एक एंट्री पॉइंट Asian Paints में हो सकता है अभी लेने के लिए। और अगर ये पॉइंट भी टूटता है तो ये जैसे कि हमने बात करी एक मेजर सपोर्ट है 2955, तो इसके आसपास भी स्टॉक में अक्यूमुलेट कर सकते हैं आप मिड टर्म के लिए, एक अच्छे स्विंग के लिए 4000 के टारगेट के लिए इमीडिएटली आप खेल सकते हैं। उसके बाद हो सकता है कंपनी वापस से एक इस तरीके के कंसोलिडेशन में चले जाए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये कंसोलिडेशन और मूवमेंट्स काफी इंटरेस्टिंग चीज होती है। अगर आपने ये ढंग से समझ ली आपको यहाँ पे किस स्टॉक से कैसे डील करना है वो आइडिया अच्छे से लग जाएगा। कमेंट में मुझे बताइएगा कैसा है ये लर्निंग और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। साथ में रिसेंटली कंपनी का रिजल्ट्स है वो भी आ गया है, तो उसका प्राइस एक्शन भी फैक्टर इन हो चुका है। अब क्या हो गया, हमको अब ओवरऑल रिजल्ट डेट की चिंता नहीं है, रिजल्ट आ चुके हैं, चार्ट पे जो होना था वो हो गया है। हाँ, क्योंकि ये एक लार्ज कैप कंपनी है इसलिए इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा करीबन 6-7 महीने का ये परसेंटेज निकालने के लिए। रिस्क को इग्नोर मत करिएगा, स्टॉप लॉस लगाएगा, मार्केट ऑलरेडी वॉलेटाइल चल रहा है तो अपनी रिस्क को मेंटेन करते हुए आगे बढ़िए। यही सबसे अच्छा तरीका होता है मार्केट में एक्सपोजर इन करने का भी और आउट करने का भी। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ इंटरेस्टिंग चीज आपको इसमें मिली होगी। See you guys again in the next video. Thank you for watching. CA Devang Maheshwari.